तो प्यारे स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में आप सबको class 10th hindi के 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज बताए जाएंगे जो कि बोर्ड पेपर 2024 में आना तय है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, शुक्ल युग के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर ए है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बी है जयशंकर प्रसाद, सी है बाबू श्याम सुंदर दास, ऑप्शन नंबर डी है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इसका राइट आंसर आपका है ए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। इसके बाद देखिए आपका दूसरा क्वेश्चन है, रेखा चित्र विधा की रचना है। ऑप्शन नंबर ए है मेरी यूरोप यात्रा, बी है गेहूं बनाम गुलाब, सी है पथ के साथी और डी है आवारा मसीहा। तो इसका राइट आंसर है पथ के साथी, ऑप्शन नंबर सी सही है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन तीसरा है, गबन किसकी रचना है। ऑप्शन नंबर ए है महादेवी वर्मा, बी है हरिवंश राय बच्चन, सी है मुंशी प्रेमचंद्र और डी है निराला। तो इसका राइट आंसर है मुंशी प्रेमचंद की रचना है। इसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन है, भारतेंदु युग की सीमा अवधि है। तो ऑप्शन नंबर ए है 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक, ऑप्शन नंबर बी है 1900 ईस्वी से 1920 ईस्वी तक और ऑप्शन नंबर सी है 1920 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक, ऑप्शन नंबर डी है 1938 ईस्वी से 1947 ईस्वी तक। तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए 1850 से लेकर 1900 ईस्वी तक। इसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन है, रसखान कवि का मूल नाम क्या था। ऑप्शन नंबर ए है राम भोला, बी है धनपत राय, सी है मदन मोहन और डी है सैयद इब्राहिम। तो इसका राइट आंसर है डी सैयद इब्राहिम। इसके बाद देखिए छठवां क्वेश्चन है, रीतकाल के प्रमुख कवि हैं। Option number A Sumitra Nandan Pant, option number B Kabirdas, option number C Bihari, option number D Maithili Sharan Gupt. तो इसका राइट आंसर है बिहारी। इसके बाद देखिए सातवां क्वेश्चन है, आधुनिक काल की समय अवधि है। ऑप्शन नंबर ए है तेरह सौ तिरालीस ईस्वी से सोलह सौ तिरालीस ईस्वी तक, ऑप्शन नंबर बी है सोलह सौ तिरालीस ईस्वी से अठारह सौ तिरालीस ईस्वी तक, ऑप्शन नंबर सी है अठारह सौ तिरालीस ईस्वी से आज तक और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपका है सी अठारह सौ तिरालीस ईस्वी से आज तक। आठवां क्वेश्चन है, कुकुरमुत्ता किसकी रचना है। ऑप्शन नंबर ए है नागार्जुन, बी है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सी है जयशंकर प्रसाद और डी है रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका राइट आंसर आपका है बी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला।
इसके बाद देखिए नवा क्वेश्चन, धर्मवीर भारती किस युग के कवि हैं? ए है छायावादी युग, बी है द्विवेदी युग, सी है प्रयोगवादी युग, डी है भारतेंदु युग। तो इसका राइट आंसर सी है प्रयोगवादी युग के कवि हैं। इसके बाद देखिए दसवां क्वेश्चन, करुण रस का अस्थायी भाव है। तो ऑप्शन नंबर ए है हास, बी है रति, सी है शोक, डी है निर्वेद। तो इसका राइट आंसर आपका है शोक। इसके बाद देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन, भारत भारती किसकी रचना है? ए है सियाराम शरण गुप्त, बी है जयशंकर प्रसाद, सी है मैथिली शरण गुप्त और डी है तुलसीदास। तो इसका राइट आंसर है सी, मैथिली शरण गुप्त की ये रचना है। इसके बाद देखिए बारहवां क्वेश्चन, चरण कमल बंदो हरिराई उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो ए है उपमा अलंकार, बी है रूपक अलंकार, सी है उत्प्रेक्षा अलंकार, डी है श्लेष अलंकार। तो इसका राइट आंसर है बी, रूपक अलंकार। इसके बाद देखिए तेरहवां क्वेश्चन, सोरठा छंद में कितने चरण होते हैं? ए है दो चरण, बी है तीन चरण, सी है चार चरण, डी है छह चरण। तो इसका राइट आंसर है सी, चार चरण, क्योंकि सोरठा छंद में चार चरण होते हैं। इसके बाद देखिए चौदहवां क्वेश्चन, अनाचार शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। ए है अन, बी है अधि, सी है सु और डी है अना। तो इसका राइट आंसर है अन, ऑप्शन नंबर ए सही है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, कमल का पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर ए है नीरज, बी है सोम, सी है अम्बु, डी है गगन। तो इसका राइट आंसर है नीरज। कमल का पर्यायवाची शब्द नीरज है, ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद देखिए सोलहवां क्वेश्चन, आकाश का विलोम शब्द है। ए दिया है जमीन, बी धरा, सी गुलाब, डी पाताल। तो इसका राइट आंसर है डी, आकाश का विलोम शब्द पाताल होता है। तो इसके बाद देखिए सत्रहवां क्वेश्चन, आई शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। ए है महानता, बी है लिखाई, सी है सुंदरता, डी है घबराहट। तो इसका राइट आंसर है बी, लिखाई। प्रत्यय क्या होता है? जो लास्ट में आए, जैसे लिखाई। देखिए आई जो शब्द है ये लास्ट में आया है, तो यही हो गया इसका प्रत्यय।
इसके बाद देखिए अठारहवां क्वेश्चन है, हिमालय शब्द का संधि विच्छेद है। ए दिया है हिम प्लस आलय, बी है हिम प्लस आलय, सी है हिमा प्लस लह, डी है हिम प्लस लायह। तो इसका राइट आंसर आपका है option number A him plus आलय। इसके बाद देखिए उन्नीसवां क्वेश्चन है, नीलकंठ में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय समास, बी है द्वंद्व समास, सी है बहुव्रीहि समास, डी है तत्पुरुष समास। तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी बहुव्रीहि समास। इसके बाद देखते हैं बीसवां और लास्ट क्वेश्चन, प्रमोद का तत्सम रूप है। ए दिया है प्रीमोद, बी है प्रमुद, सी प्रमोद, डी प्रमाद। तो इसका राइट आंसर है सी प्रमोद। तो ये हो गए आपके 20 एमसीक्यूज जो आपके बोर्ड पेपर में आना तय है। अगर जो आपको 20 एमसीक्यूज समझ में आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।